नमस्ते जी, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है Wood's Dispatch एंड इसे Hindi में कहा जाता है वुड का घोषणा पत्र। So this was a written document for the purpose of promoting education in India known as Wood's Dispatch. तो Wood's Dispatch जो है वो एक रिटन डॉक्यूमेंट है जिसे इंडिया में एजुकेशन को प्रमोट करने के पर्पज से लिखा गया था। And the Wood Dispatch was introduced by Charles Wood in 1854। And Wood Dispatch जो है उसे इंट्रोड्यूस किया था चार्ल्स वुड ने 1854 में एंड इन्हीं के नाम पे इसका नाम Wood's Dispatch भी पड़ा है। And it was also known as Magna Carta of English education in India. Means कि इसे इंडिया में इंग्लिश एजुकेशन का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। एंड ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है। This document was the first comprehensive plan for the spread of education in India. Means ये जो डॉक्यूमेंट है ये पहली कॉम्प्रिहेंसिव प्लान थी इंडिया में एजुकेशन को स्प्रेड करने के लिए। तो एक्चुअली हुआ क्या था कि सर चार्ल्स वुड जो कि उस दौरान मींस 1854 के दौरान ईस्ट इंडिया कंपनी के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रेसिडेंट थे, तो इन्होंने इंग्लिश एजुकेशन को स्प्रेड करने और वुमेन एजुकेशन पर जोर देने के लिए 1854 में इंडिया के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी को एक पत्र लिखा था एंड इसी पत्र को Wood's Dispatch या वुड का घोषणा पत्र भी कहा जाता है। इसमें मेनली यह कहा गया था कि प्राइमरी स्कूल में जो एजुकेशन दी जाएगी वो आपकी मातृभाषा यानी कि मदर टंग या वर्नाक्यूलर लैंग्वेज में ही दी जानी चाहिए और जो हायर एजुकेशन है जैसे कि आपकी कॉलेज की एजुकेशन होगी, यूनिवर्सिटी की एजुकेशन होगी, वो सभी आपकी इंग्लिश मीडियम में ही होनी चाहिए। तो जो Wood's Dispatch है उसमें चार्ल्स वुड ने ब्रिटिश गवर्नमेंट को यह कहा था कि इंडियन मासेस की जो एजुकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट उठाए और डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी को पेपर पर से रिजेक्ट किया जाए। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन उठेगा कि डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी क्या है। तो डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी जो है वो दी थी आपके लॉर्ड मैकॉले ने। उनकी एक डॉक्यूमेंट आई थी मैकॉलेज मिनट, उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी इंप्लीमेंट की जाए एंड इसके अंतर्गत ये कहा गया था कि जो हायर क्लासेस हैं सोसाइटी की, यानी कि इंडियन सोसाइटी की जितनी भी हायर क्लास लोग हैं उन्हीं को एजुकेट किया जाए, उन्हीं को इंग्लिश एजुकेशन दी जाए एंड जो आपके लोअर क्लास लोग हैं वो उन्हीं से सीख के जो है वो धीरे धीरे एजुकेट हो जाएंगे इंग्लिश एजुकेशन में। क्योंकि इनका मानना था कि हायर क्लास लोगों को कहीं ना कहीं जो लोअर क्लास लोग हैं वो रेप्लिकेट करते हैं, उनको इमिटेट करते हैं। तो ये जो वुड्स लेटर था इसने इंडिया में फीमेल एजुकेशन एंड इंडिया में इंग्लिश एजुकेशन को स्प्रेड करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। हालांकि तो हालांकि इंडियन लोगों को इंग्लिश एजुकेशन देना ब्रिटिशर्स के फेवर में ज़्यादा था, because वो इंडियन नेटिव्स को इंग्लिश एजुकेशन देकर एक इंग्लिश क्लास जो है वो क्रिएट करना चाहते थे जिनसे वे अपने एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क्स जो हैं वो करा सकें, वो भी कम वेजेस पर। हालांकि कहीं ना कहीं इस स्टेप से इंडियन लोगों का भी फ़ायदा हुआ, इंडिया में सोशल रिफॉर्म हुआ, क्योंकि अगर इंडियन नेटिव्स को इंग्लिश नहीं आती तो कहीं ना कहीं वो ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ को, उनके रूल रेगुलेशंस को उतना अच्छे से नहीं समझ पाते और इस इंग्लिश को वो एज अ वेपन उनके अगेंस्ट यूज़ नहीं कर पाते। क्योंकि ओके, तो नेक्स्ट जान लेते हैं Wood's Dispatch के मेन मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या थे। तो सबसे पहले है to provide Indian with western knowledge and information about western culture. Means Indian लोगों को वेस्टर्न कल्चर के बारे में वेस्टर्न इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज देना इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। सेकेंड ऑब्जेक्टिव था according to them English education will enhance the moral character of Indians and the supply East India Company with civil servants who can be trusted. Means इनका एक मोटिव ये भी था कि ये इंडियन लोगों को इंग्लिश एजुकेशन देकर उनका मॉरल कैरेक्टर जो है वो एनहांस करना चाहते थे ताकि ये ईस्ट इंडिया कंपनी को सिविल सर्वेंट्स दे सकें और वो जो सिविल सर्वेंट्स होंगे उन पर ये ट्रस्ट भी कर सकें, क्योंकि इनको लगता था कि अगर इंडियन नेटिव जो है वो इंग्लिश सीख लेंगे तो वो इनको कहीं ना कहीं ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि वो इनकी लैंग्वेज को जानते हैं और मे बी ये एक दूसरे से कनेक्ट कर पाएंगे उस लैंग्वेज के बेसिस पे। एंड हमारा थर्ड पॉइंट है to improve the practical and vocational skills of Indians so that more and more articles can be produced as well as to create a good market for the consumption of those goods. Means Wood's Dispatch का एक ऑब्जेक्टिव ये भी था कि ये इम्प्रूव करना चाहते थे इंडियन लोगों की वोकेशनल स्किल्स को और प्रैक्टिकल स्किल्स को, मतलब कि उनसे कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो हैं ये प्रोड्यूस करवाना चाह रहे थे ताकि वो उनमें मतलब स्किल्ड भी हो जाए उन प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस करने में एंड कहीं ना कहीं इंडियन लोग ही उन प्रोडक्ट्स की कंजप्शन भी करें, मतलब इनके लिए एक अच्छी मार्केट मिल जाएगी अगर एंड ब्रिटिशर्स के जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनके जो भी गुड्स वगैरह जो भी वो प्रोड्यूस कर रहे हैं उनको इंडियन लोग जो हैं वो पहनना या यूज़ करना शुरू कर देंगे। सो नेक्स्ट पॉइंट है to make people familiar to western culture and western literature. Means Indian लोगों को इंग्लिश एजुकेशन का इनका एक रीज़न ये भी था कि ये इंडियन लोगों को western culture, western author and western जो भी ऑथर्स के वर्क्स हैं उनसे फैमिलियर करवाना चाहते थे। ओके, then next जान लेते हैं Wood's Dispatch की मेजर रिकमेंडेशंस क्या क्या थी। तो सबसे पहले है प्राइमरी एजुकेशन के regarding. Vernacular language were to be promoted. Education department was to set up in every province. At least one government school be opened in every district. Systematic method of education means primary education के रिगार्डिंग Wood's Dispatch की रिकमेंडेशंस थी कि बच्चों को जो एजुकेशन दी जाएगी प्राइमरी लैंग्वेज में, प्राइमरी लेवल पे, वो वर्नाक्यूलर लैंग्वेज में दी जाएगी। सेकंड, आपका एजुकेशन डिपार्टमेंट खोला जाएगा हर एक प्रोविंस में। थर्ड है कि एक गवर्नमेंट स्कूल जो है वो हर एक डिस्ट्रिक्ट में खोला जाएगा। एंड फोर्थ है कि एजुकेशन जो है वो सिस्टमेटिक मैनर में करवाई। सो नेक्स्ट है हायर एजुकेशन के रिगार्डिंग इन्होंने क्या क्या रिकमेंडेशंस दी थी। तो universities on the model of London University be established in big cities like Bombay, Madras and Calcutta. Mean इन्होंने रिकमेंड किया था कि लंदन यूनिवर्सिटी के मॉडल पर बेस्ड यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इंडिया की बिग सिटीज़ जैसे कि बॉम्बे, मद्रास एंड कलकत्ता में खोली जाए।
सो नेक्स्ट है women education. Promoted female education on all level means इन्होंने रिकमेंड किया था कि वुमेन एजुकेशन को हर लेवल पे प्रमोट किया जाएगा। फोर्थ है hierarchy in education was systematized. Primary school in village bottom, Anglo vernacular high schools, affiliated college at district level, affiliated universities in presidency town. Means Wood's Dispatch ने रिकमेंड किया कि एजुकेशन सिस्टम जो है वो सिस्टमेटाइज्ड होना चाहिए और उसकी एक पर्टिकुलर हायरार्की होनी चाहिए, जैसे कि प्राइमरी स्कूल होने चाहिए आपके विलेजेस पे, हाई स्कूल खोले जाने चाहिए जिनमें आपकी इंग्लिश भी होगी और वर्नाक्यूलर लैंग्वेज भी होगी, एंड स्कूल एंड कॉलेजेस जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है उनको एफिलिएशन मिलनी चाहिए। एंड उसके लास्ट इन्होंने कहा था कि जितनी भी आपकी यूनिवर्सिटीज़ हैं किसी भी प्रेसिडेंसी टाउन में वो भी एफिलिएटेड होनी चाहिए। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इंग्लिश एजुकेशन। तो ये तो हमें पता ही है कि Wood's Dispatch की सबसे बड़ी रिकमेंडेशन ही यही थी कि आपकी हाईएस्ट स्टडीज़ जो है वो इंग्लिश मीडियम में ही होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है vernacular education. Vernacular language spoken by the common masses to be promoted at primary level. ये हमने पहले भी जान लिया कि इसने रिकमेंड किया था कि प्राइमरी लेवल पे जो बच्चों की एजुकेशन होगी वो वर्नाक्यूलर लैंग्वेज में होनी चाहिए, वो लैंग्वेज जो बच्चे बचपन से बोलते आ रहे हैं यानी कि उनकी मदर टंग में होनी चाहिए। सो नेक्स्ट है teacher training. Promotion and stress on teachers training at all level. Means इन्होंने रिकमेंड किया कि टीचर्स की प्रॉपरली प्रमोशन होनी चाहिए, साथ ही साथ हर लेवल पे टीचर्स की ट्रेनिंग भी होनी चाहिए। नेक्स्ट है secular education. It laid down that the education imparted in government institutions should be secular. Means कि जो भी एजुकेशन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में दी जाएगी वो सेकुलर होनी चाहिए, वो ऐसी नहीं होनी चाहिए कि वो किसी पर्टिकुलर आपके जो रिलीजन है उसको प्रमोट करती हो। मतलब कि एजुकेशन ऐसी हो जो हर धर्म को बराबर रिस्पेक्ट देती हो और किसी भी विशेष धर्म को प्रायोरिटाइज नहीं करती हो। नेक्स्ट है grant in aid to encourage private enterprise. Means कि Wood's Dispatch ने ये भी प्रपोज किया था कि आपके जितने भी इंडियन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें टीचर्स की सैलरी को बढ़ाने के लिए, स्कॉलरशिप्स के लिए, लाइब्रेरीज के लिए, कंस्ट्रक्शन वर्क्स के लिए ग्रांट इन एड जो है वो सेंक्शन की जानी चाहिए। नेक्स्ट तो नेक्स्ट है मुस्लिम एजुकेशन। तो Wood's Dispatch ने मुस्लिम एजुकेशन को भी प्रमोट करने की बात की है। एंड लास्ट है वोकेशनल ट्रेनिंग की, मतलब जितने भी इंडियन नेटिव्स हैं उनको जो है वोकेशनल ट्रेनिंग्स दी जानी चाहिए, उनको हाथों से करने वाला काम जो है सिखाया जाना चाहिए। ओके, तो नेक्स्ट जान लेते हैं कि Wood's Dispatch का क्या इम्पैक्ट पड़ा था। तो सबसे पहले है universities in Bombay, Madras and Calcutta were established in 1857 based on the provisions of the Wood's Dispatch. Means की Wood's Dispatch के प्रोविजंस के आधार पर अठारह सौ सत्तावन में बॉम्बे, मद्रास एंड कोलकाता में यूनिवर्सिटीज़ की स्थापना की गई थी। सेकंड है separate educational departments were established in all provinces. Means सभी प्रोविंसेस यानी कि जिनको प्रांत हम Hindi में बोलते हैं उनमें अलग अलग एजुकेशन डिपार्टमेंट भी स्थापित किए गए। थर्ड So next है J D Bethune established the Bethune School to promote women's education in India by receiving grants under the provisions. Means J D Bethune ने Wood's Dispatch के प्रोविजंस के अंडर ग्रांट रिसीव करके इंडिया में वुमेन एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए बेथ्यून स्कूल की स्थापना की थी। एंड नेक्स्ट है एंड हमारा नेक्स्ट पॉइंट है it also paved the way for the establishment of an agricultural institute at Pusa Bihar and an engineering institute at Roorkee United Province now Uttarakhand. Means इसके कारण पूसा बिहार में एक एग्रीकल्चरल इंस्टीट्यूट खोला गया एंड साथ ही इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट जो है वो रुड़की में खोला गया जो कि अब उत्तराखंड में है। सो, हमारा अगला पॉइंट है European headmasters and principals were also appointed in the schools and colleges of India in large number which led to the rapid westernization of the education system in British India. मतलब कि ब्रिटिशर्स ने इंडिया में एजुकेशन को वेस्टर्नाइज करने के लिए यूरोपियन हेडमास्टर्स एंड प्रिंसिपल्स को इंडियन स्कूल्स एंड कॉलेजेस में अपॉइंट किया था। एंड एंड हमारा लास्ट पॉइंट है the introduction of private Indian educators also started under the provisions of Wood's Dispatch. Means Wood's Dispatch की रिकमेंडेशन के तहत ही प्राइवेट इंडियन टीचर्स की भी शुरुआत की गई थी। ओके, तो ये था Wood's Dispatch का जो इम्पैक्ट पड़ा था इंडियन एजुकेशन के ऊपर। तो अब नेक्स्ट जान लेते हैं कि Wood's Dispatch के मेरिट्स क्या रहे हैं। तो सबसे पहले है एजुकेशनल पॉलिसी। तो through Wood's Dispatch British Parliament ने फर्स्ट टाइम इंडिया की एजुकेशनल पॉलिसी बनाई। इससे पहले इंडियन के पास कोई भी एजुकेशनल पॉलिसी नहीं थी। मीन्स अगर बात की जाए हमारी फर्स्ट एजुकेशनल पॉलिसी की तो वो Wood's Dispatch ही मानी जाती है। एंड हमारा सेकंड मेरिट है एजुकेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इस इस डिस्पैच ने ब्रिटिश गवर्नमेंट की एजुकेशनल पॉलिसी में रेवोल्यूशनरी चेंज किया। इस डिस्पैच से ही यह डिक्लेयर हो गया था कि इंडियन एजुकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी ब्रिटिश गवर्नमेंट की ही है। उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट है importance of Indian culture and literature. तो जो तो Wood's Dispatch ने ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडियन लिटरेचर एंड कल्चर की यूटिलिटी भी कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज करवाई थी, because dispatch ने इंडियन करिकुलम में इंग्लिश के साथ Sanskrit, Arabic and Persian language के इंक्लूजन की भी बात की थी। इसमें यह भी रिकमेंड किया गया था कि इंग्लिश के साथ एजुकेशन में मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो इंडियन लैंग्वेजेस भी रहेंगी। सो, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है establishment of universities. So due to the recommendation of dispatch different universities भी खोली गई थी, तो ये भी बहुत बड़ा फायदा रहा था Wood's Dispatch का। नेक्स्ट है अबॉलिश्ड डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी। तो जो आपका Wood's Dispatch है वो डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी को अबॉलिश करता है, because इसका मानना यह है कि हर एक क्लास को एजुकेट करना ज़रूरी है, क्योंकि डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी सिर्फ हायर क्लास तक ही सीमित थी कि मतलब कि आपकी एजुकेशन है वो सिर्फ हायर क्लास को ही दी जाएगी। तो इस चीज़ के ये बिल्कुल पक्ष में नहीं था Wood's Dispatch. तो हमारा अगला पॉइंट है सॉल्यूशन ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। तो कहीं ना कहीं आपकी ये जो Wood's Dispatch है इसने अनएम्प्लॉयमेंट का भी सॉल्यूशन किया है, क्योंकि बहुत सी गवर्नमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो आपकी सामने आई थी ताकि लोग सेल्फ इंडिपेंडेंट बन सकें।
एंड नेक्स्ट है ट्रेनिंग ऑफ टीचर्स एंड हमारा लास्ट पॉइंट है रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ वुमेन एजुकेशन। तो Wood's Dispatch के बाद टीचर्स की प्रॉपरली ट्रेनिंग्स होना भी शुरू हुई थी एंड साथ ही साथ वुमेन एजुकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी गवर्नमेंट ने ली थी। मतलब कि वुमेन को भी उतना ही प्रायोरिटाइज किया गया एजुकेशन के लिए जितना कि मेल को किया जाता था। तो ओके, तो यहाँ पर हमारा ये टॉपिक ख़त्म होता है। यही था आपके Wood's Dispatch के बारे में। आई होप आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी एंड अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके देन मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.